Hello and Welcome Friends ! Age और Wait को लेकर एक छोटा सा प्रोग्राम C Language में देखें के हम और इसमें हम Pointer का भी यूज़ करेंगे ! Structure के साथ-साथ Pointer का भी यूज़ करेंगे ! तो चलिए ये Start करते है Code Blocks को Open करना है हमें ! यहाँ पर Start फाइल बनानी है ठीक है तो header file बना लेते हैं header file है हमारी hash include stdio.h ठीक है इसके बाद फिर नीचे आएंगे नीचे जैसे ही आएंगे तो यहां पर एक हमें keyword लिखना होता है struct चुकि हम structure का program बना रहे हैं तो struct keyword लिखना जरूरी है फिर table एक बनाया हमने person नाम से ठीक है और यहां पर curly bracket लगा लिए curly bracket लगाने के बाद फिर int type का data type में ले रहा हूं और int में हम क्या store कराएंगे age store कराएंगे यानि जो भी व्यक्ति है उसका age store होगा ठीक है person का age store होगा ठीक है अब यहां पर इसको कर देंगे float भी करेंगे इसका wait भी store कराना है तो यहां पर wait के लिए float हो सकता है wait float में हो आप यहां भी float लगा सकते है चलिए यहां पर float ही रखते हैं, हो सकता है age भी 15-10-5 year, ऐसे कुछ करके हो, ठीक है, तो इसके लिए भी float में कर लेते हैं, age को भी float में कर लेते हैं, तो यहां float कर लिए हमने, ठीक है, अब यहां पर नीचे आ करके, इसको पहले terminate कर देता हूं, age और wait, यह दोनों terminate हो गए, यहां पर आ करके, और curly bracket को कर दिया, close और यहां पर terminate कर दिया, terminate करने के बाद यहां पर जब हम आएंगे, तो यहां पर main function बनाना है हमें, तो int main लिखा हमने, आ गए, यहां पर curly braces open कर लिया, open करने के बाद हमें क्या करना है, यहां पर struct keyword वापिस से लिखना है, ठीक है, त pointer का symbol होता है यह, ठीक है, start, और यहां पर ptr लिख लिया, ठीक है, comma दिया, अब एक और चीज, एक और variable person1 के नाम से बना रहा हूँ, तो यहां लिख दिया, person1, यह लिख दिया, और इसके बाद इससे terminate कर दिया, फिर enter करके नीचे आएंगे, फिर यहां लिखता हूँ मैं, person, ptr, यह लिख दिया, is equal to, ठीक है, और address of person, address of person, यहां पर person करेंगे, तो address of person कर दिया हमने, और यहां पर open रख दिया, और इससे terminate कर दिया, terminate करने के बाद enter ट्रेस करके नीचे जैसे ही आएंगे, तो यहां पर हमें printf लगाना है, print करवाने के लिए, तो printf लगा दिया हमने, इसके बाद से age एंटर करवाना है हमें, तो यहां पर लिखता हूँ मैं enter age, ओके, तो age यहां पर enter करना होगा, ठीक है, और इसको close कर दिय terminate कर दिया, नीचे आएंगे, चुकि age जो है, user enter करेगा, that's why यहां पर scanner भी लगा दीजिए, यह तो आप जानते ही है, पुरानी कहानी है, तो यहां पर %d लगाएंगे, अच्छा, यह बताए, हमने पहले लिया था age के लिए int, अब ले लिया है float, तो %d लगेगा कि %f लग person ptr, जो लिया हमने person ptr, यह कर दिया हमने, यहां पर जो less than sign है, वो लगाएंगे, less than age, तो यह कर दिया हमने, इसके बाद क्या करना है, इसके बाद इसे terminate कर देना है, terminate करने के लिए हमें semicolon देना है, और कुछ ने करना है, enter करके नीचे आएंगे, फिर यहां printf लगाता printf, अभी हमने क्या enter करवाया है, अभी हमने age enter करवाया है, अब हमें क्या enter करवाना है, weight enter करवाना है, फिर उसको printf भी करवाना होगा, तो चलिए यहां पर कर लेता हुए, enter the weight, close किया, terminate किया यहां से, ठीक है, और इसके बाद क्या करना है, चुकि यह enter कौन करेगा, user है, percentf तो लगाना है, क्योंकि floaty तो लिआ है, तो percentf कर दिया हमने, ठीक है, percentf करने के बाद, हमें यहाँ पे address of, क्या है, percentptr लिया था न, तो यहाँ percentptr कर दिया, ठीक है, और minus, minus क्या करेंगे, less than weight, ठीक है, यह कर दिया, हमने terminate किया, terminate करने के बाद क्या करना है printf लगाना है printf क्यों लगाना है क्योंकि इसमें हम कुछ देना चाहते है क्या हम देना चाहते है इस लगाना है क्योंकि हम चाहते है कि age और weight दोनों print होकर आए ठीक है तो जो भी है हमारा result print हो जाए तो printf लगा दिया अब age तो age is percent f और backslash n इसलिए लगा रहा हूँ ताकि line change होती रहा है ठीक है यह आपने कर दिया अच्छा जो आपने variable बनाया है person ptr या इस तरह से कोई और भी variable आप बना सकते हैं यह कोई जोरी नहीं कि इसी नाम से बनाजिए आप तो यहाँ पर लिख दिया हमने person ptr ठीक है तो person ptr कर दिया less than age ठीक है अब फिर वही चीज नीचे भी अभी तो age के लिए था अब weight के लिए तो यहाँ लिखता हूँ print tap percent f is the weight यह कर दिया हमने और इसके बाद क्या करना है इसके बाद फिर वही person ptr ठीक है तो यह कर देंगे और terminate करने के बाद चुकि int में लिया है तो return 0 भी देना होगा तो यहाँ पर return 0 दे देता हूँ return 0 यह दे दिया हमने और इसको यहाँ से close कर दिया बस इतना ही आपको करना है अब इसको save करने की बारी तो जहां से इसको save कर देता हूँ desktop पे save करेंगे यह desktop पे चलता हूँ point dot c point dot c नाम दे दिया हमने इसे और इसको enter करके save कर दिया अब यहाँ से compile करवाने की बारी तो इसको अगर कोई error नहीं है तो हमारा program successfully compiled हो जाएगा, compiled हो भी गया, ठीक है, अब run करवाना है, यहाँ पर भी click करके आप run करवा सकते हैं, यह जो play का button, run का button दिया हो, यहाँ पर भी click कर सकते हैं, छली यहीं पर click कर लेते हैं, तो यह run हो गया हमारा program, ठीक है, अब age enter करना ह है, देखिए gap छूट गया, कोई दिक्कत नहीं, तो माली यह weight है, इनका 76 kg, ठीक है, तो यहाँ पर age और weight दोनों print होकर आगया आपके सामने, ठीक है, आप देख सकते हैं, इस तरह से आप pointer का use करके भी program बना सकते हैं, ठीक है, structure और pointer दोनों को, अब देखिए फिर एक बार करता हूँ, फिर यहाँ पर age एंटर करता हूँ, यह समाली जी 88 age है, ठीक है, weight कितना है, weight है, 67, ठीक है, तो यह इस तरह से आ जाएगा, उमीद करता हूँ, बात समझ में आई होगी, thank you for watching this video.